नमस्कार, चटपटी खबरों के न्यूज़ प्लेटर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त amit rajpoot. जाम्बिया के साउथ लुआंगवा नेशनल पार्क में एक हैरत अंगेज घटना हुई। यहां एक आठ साल की आयु वाले हाथी का मुकाबला चौदह भूखी शेरनियों से हुआ। चौतरफा हमले में हाथी ने अपनी ताकत के साथ सूझबूझ से काम लिया और बच निकला। सबसे पहले भोजन की बड़ी खुराक देखकर शेरनियां गजराज पर टूट पड़ी। शेरनियों के खूनी पंजों ने हाथी को बेबस कर दिया, जिससे हाथी ने पास की दरिया की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। पानी में शिकारी पंजों की ताकत कम होते ही गजराज उन पर भारी पड़ने लगा। अपनी इस सूझबूझ के बाद हाथी ने चिघाड़ते हुए सभी शेरनियों को दूर खदेड़ दिया। बाद में उसे हरक्यूलिस नाम दिया गया। ये रोमांचक घटना यूट्यूब पर देखी जा सकती है। जाहिर है ऐसा आपने पहले कभी नहीं देखा होगा, एक बिना बोरिंग करने वाली नोटबुक। अमूमन आपको नोटबुक देखने में बोरिंग लगती होगी। सपाट पेज, उस पर खिंची लाइनों में कोई आकर्षण नहीं होता। नोटबुक की इसी बोरियत को देखकर ब्राजील के पंद्रह वर्षीय जोआओ करवाल्हो ने एक ऐसी नोटबुक तैयार की है जिसे देखकर किसी का भी चेहरा खुशी से चमक जाए। इस नोटबुक के हर पेज पर एक थ्री डी ड्राइंग है। कार्टून कैरेक्टर से लेकर साइंस सब्जेक्ट तक करवाल्हो की ड्राइंग का हिस्सा है। इस ड्राइंग को बनाने में खास तकनीकी का इस्तेमाल किया जाता है। फिर उसे शेड दिया जाता है। शेड देने के बाद ड्राइंग पूरी की जाती है। हैरानी की बात यह है कि इस तरह की कलाकारी के लिए जोआओ ने कोई लंबा अभ्यास नहीं किया है। इसी साल जून में उसने नोटबुक पर थ्री डी ड्राइंग बनाना शुरू किया और अब इस थ्री डी ड्राइंग में करवाल्हो को महारत हासिल हो गई है। लेकिन कभी-कभी लोग अपनी महारत के बावजूद भी गलतियां कर जाते हैं। चर्चित उपन्यासकार चेतन भगत की अभी एक नई किताब हाफ गर्लफ्रेंड आई है। इस किताब में उन्होंने डुमराव राज परिवार को अय्याश बताया है। मजाक उड़ाते हुए लिखा है कि बिहारियों की अंग्रेजी कमजोर होती है। किताब के कंटेंट से राज परिवार चेतन से नाराज है। डुमराव महाराज कमल सिंह के पुत्र युवराज चंद्र विजय सिंह ने इसकी पुष्टि की है। कला और साहित्य जगत से जुड़े लोग भी राज परिवार और बिहार के इस अपमान से आक्रोशित हैं। फिल्म स्टार और डुमराव की मूल निवासी नीतू चंद्रा ने अपने फेसबुक पर चेतन को चुनौती दी है। कहा है कि वे बिहार आकर डुमराव राज का वैभव देख जाएं। उम्मीद है कि दंग रह जाएंगे जब भाप से दौड़ेंगी बाइक। जी हां, जहां कार उत्पादक कंपनियां इको फ्रेंडली गाड़ियां बनाने के लिए हाइड्रोजन फ्यूल सेल्स और ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी जैसे विकल्पों पर काम कर रही है, वहीं इंग्लैंड के कॉर्नवेल में रहने वाले तीन दोस्तों ने भाप से चलने वाली मोटर बाइक बनाई है। इसमें ईंधन के तौर पर वुड चिप्स का इस्तेमाल किया जाता है। फिलहाल ये तीनों दोस्त अपनी मोटर बाइक का टेस्ट करने में जुटे हुए हैं।
उन्हें उम्मीद है कि उनका बनाया हुआ बायोगैस इंजन घरों को रोशन करने और दूसरी मशीनों के संचालन में डीजल से काफी सस्ता साबित हो सकता है। ये बाइक एक किलो वुडन चिप्स से करीब 25 मील का सफर तय करती है। इसे स्टार्ट होने में पाँच मिनट का वक्त लगता है। खोजकर्ताओं Richard Blackborow, Matt Thompson और वाल्डरेन का दावा है कि यह मशीन एक छोटे जनरेटर के तौर पर भी उपयोग की जा सकती है। ये सब वाकई किसी करिश्मे से कम नहीं है। सोचो, जब आसमान के सितारे सड़क पर उतर आए तो अंधेरी रात में सड़क वैसे ही चमकेगी जैसे सितारों भरा आकाश। नीदरलैंड के डिजाइनर डान रोजगार्डे ने चित्रकार विंसेंट विलेन वॉन गो की मशहूर सितारों भरी पेंटिंग से प्रभावित होकर एक ऐसी सड़क बनाई है जो रात को जगमगाती है। यह सड़क सौर ऊर्जा की मदद से चमकने वाली एलईडी और कंक्रीट से बनी है। इस साइकिल ट्रैक को मशहूर चित्रकार वॉन गो के जन्म स्थान के पास बनाया गया है। जगमगाती सड़क पर अंधेरी रात में मदद मिलती है। कलाकार रोज गार्डे इस प्रोजेक्ट के द्वारा इको फ्रेंडली मार्ग को भी प्रमोट कर रहे हैं। लेकिन कभी-कभी हर चीज को प्रमोट करना खतरा भी पैदा कर सकता है। किस ऑफ लव के पैरोकार हो जाएं सावधान, क्योंकि 10 सेकंड का चुंबन यानी 8 करोड़ बैक्टीरिया को न्योता। नीदरलैंड में माइक्रोपिया म्यूजियम और the Netherlands Organisation for Applied Scientific Research के शोधकर्ताओं के अध्ययन में यह जानकारी सामने आई है। सिर्फ यही नहीं, साथी का नौ बार से अधिक चुम्बन लेने पर भी आप इतने ही बैक्टीरिया को आमंत्रण देते हैं। साइंटिस्ट रेमको कोर्ट ने बताया कि 10 सेकंड तक चुंबन लेने वाले युगलों के थूक में 8 करोड़ बैक्टीरिया पाए जाते हैं। अब आप इसे दिमागी फितूर कहें या प्रकृति के प्रति अजीब आकर्षण। एक नेचरलिस्ट ने दुनिया के सबसे बड़े सांप एनाकोंडा द्वारा खुद को निगले जाने की तैयारी की है। हैरत अंगेज है कि इसे फिल्माया तक जा चुका है। ये नेचरलिस्ट हैं 26 वर्षीय पाल रोसोली। पाल ने स्वेच्छा से एनाकोंडा का निवाला बनने की इच्छा जाहिर की है। न्यूज चार्ट में आज सिर्फ इतना ही। नमस्कार।